If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle.
सो अभी मैं फाइनली गाइस Mayapur के चैतन्य गरुड़ मठ में हूँ एंड सुबह का वक्त है। तो अभी मैं आप लोगों को Nabadwip धाम दिखाना चाहूँगा। तो अभी हम लोग Nabadwip धाम जा रहे हैं एंड आप देख सकते हो मेरे साथ और भी यात्रीगण हैं। एंड चैतन्य गरुड़ मठ से Nabadwip धाम का रास्ता चलिए मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो अब फाइनली गाइस तो हम लोग Nabadwip धाम के करीब पहुंच चुके हैं एंड ये रास्ता रहा गाइस Nabadwip धाम जाने का मेन गेट। एंड गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे एक चौक है एंड आप आगे इधर देख सकते हो छोटी घाट है, इधर छोटी घाट है और ये हमारे पीछे तोरण द्वार रहा। तो आप लोगों को ये रास्ता नहीं जाना है, ये सामने वाला रास्ता जाना है। अगर आप लोगों को Nabadwip धाम जाना हो तो आप देख सकते हो।
আপনারা লঞ্চের কাউন্টার থেকে লঞ্চের টিকিট কাটুন ও তাড়াতাড়ি Nabadwip পার হয়ে যান।
तो गाइस आप लोगों को Nabadwip धाम जाने के लिए वहाँ से टिकट लेना होगा टिकट काउंटर से, जिसका मूल्य ओनली 8 रुपया है, ज़्यादा नहीं है। तो टिकट लेके फिर आप लोगों को बोट पे बैठना होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे बोट लगा हुआ है।
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you.
And guys आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही छोटे छोटे मछुआरे जो कि मछली मार रहे हैं।
One who loved me, for who I can't go back to. Walking through.
तो अब फाइनली फ्रेंड्स हम लोगों की बोट स्टार्ट हो चुकी है एंड हम लोग अब बढ़ रहे हैं Nabadwip धाम की ओर। आप देख सकते हो हमारे साथ और भी यात्रीगण।
I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again.
And सुबह का वक्त है गाइस, काफ़ी मज़ा आ रहा है बोटिंग करने में। हम लोग बोट से उस पार जा रहे हैं नवद्वीप धाम घूमने के लिए, आप देख सकते हो।
वो देखिए नवदीप धाम का मंदिर।
एंड अब हम लोग पहुंचने ही वाले हैं, आप देख सकते हो वहाँ पे रहा नवद्वीप धाम का मंदिर। आप लोग कभी मायापुर आओ गाइस तो नवद्वीप धाम आना बिल्कुल भी ना भूले, यहाँ से जस्ट सामने है। एंड अब फाइनली गाइस नवद्वीप धाम का घाट आ चुका है, तो ये बोट वहाँ पे लगने वाली है और हम लोग उतरेंगे एंड दर्शन करने जाएंगे भगवान जी का। एंड फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये रहा हमारा बोट और वो बोट खाली हो चुका है। एंड इधर एक और बोट लगा हुआ है। एंड गाइस आप देख सकते हो ये रहा नवद्वीप धाम का घाट। अब हम लोग को इस घाट के पार जाना है। अब हम लोग सीधे आप लोगों को लिए चलते हैं नवद्वीप धाम की ओर। यहाँ आप लोग आओगे गाइस काफ़ी मज़ा आएगा।
फाइनली फ्रेंड हम लोग अब नवदीप धाम में एंटर कर चुके हैं।
एंड आप जो ये देख रहे हो ये हम ही लोग का बस यात्री है गाइस। एक्चुअली भाड़ा के लिए मचमच हो रहा है।
थोड़ी झगड़ा हो रही है।
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
and guys तो चलिए मैं आप लोगों को नवद्वीप धाम का फर्स्ट टेम्पल दिखाना चाहूँगा, सिद्धि बाबा का मंदिर।
सिद्धि बाबा का मंदिर।
फाइनली गाइस हम लोगों ने सिद्धि बाबा का मंदिर घूम लिया एंड अब चलते हैं नेक्स्ट टेम्पल की ओर। यहाँ नवद्वीप धाम में बहुत सारे टेम्पल हैं। एंड गाइस आप देख सकते हो ये राधा रानी का मंदिर है।
वहाँ म्यूजियम का टिकट ले। हाँ,
हाँ ये चलो ना, पहले आते दर्शन करते हैं।
तो फ्रेंड्स अब हम लोग नवद्वीप धाम के नेक्स्ट मंदिर में आ चुके हैं और ये है राधा रानी का मंदिर। तो आप भी दर्शन करें और हम भी दर्शन करते हैं।
एंड गाइस आप देख सकते हो इस टेम्पल के अंदर एक अंडरग्राउंड म्यूजियम है, तो जिसका टिकट लगता है 10 रुपया। तो हम लोगों ने टिकट कटाया और चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ म्यूजियम के अंदर क्या क्या है।
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
And इस म्यूजियम को गुप्त वृंदावन के नाम से भी जाना जाता है गाइस, आप देख सकते हो।
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
And ये छोटा सा म्यूजियम है गाइस, तो यहाँ पे घूम के काफ़ी मज़ा आया। एंड अब फाइनली गाइस हम लोग नवद्वीप धाम का थर्ड टेम्पल आ चुके हैं, नित्यानंद बाबा का मंदिर, आप देख सकते हो।
चौथा,
तो चलिए यहाँ भी दर्शन किया जाए। एंड गाइस आप देख सकते हो ये नवद्वीप धाम का मुख्य मंदिर है, धामेश्वर श्री श्री गौरंगा महाप्रभु जी का मंदिर है।
जाके देख के आओ मंदिर को।
तो फ्रेंड्स ये मंदिर यहाँ का मुख्य मंदिर माना जाता है नवद्वीप धाम का, धामेश्वर बाबा का मंदिर। तो हम लोग अभी इसी मंदिर के अंदर है, आप देख सकते हो।
अब हम लोग यहाँ से जाने वाले हैं। चलिए, ये नवदीप
सो अब फाइनली गाइस अब हम लोग नवद्वीप धाम का लास्ट टेम्पल जो कि 6th मंदिर है, सोनार गौरांगो।
सोनार गौरांगो
तो चलिए अब यहाँ दर्शन किया जाए। सो फाइनली गाइस अब हम लोग नवद्वीप धाम से निकल चुके हैं एंड अब हम लोग फाइनली मायापुर जा रहे हैं।
माया।
बोट पे अभी गाइस आप देख सकते हो। एंड मायापुर घाट बस पहुंचने ही वाले हैं।
If we try to believe in anything greater than a miracle, It wouldn't be this difficult if we try to be a negative bull, yeah. We could be taking control.
तो फाइनली गाइस आज का ब्लॉग्स मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। तो अगर आप लोगों को आज का ब्लॉग्स मेरा ये अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूले guys. Thanks for watching me and love you all.